नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. तो आ, आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले, जो वीडियो अपडेट देने से पहले मैं बताना चाहता हूँ जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल के साथ कि मेरा इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट हुआ है, बस चार महीने ही हुआ है। मैं एक नया इन्वेस्टर हूँ और मेरा तीन पोर्टफोलियो है, एक स्टॉक्स का पोर्टफोलियो है और दो म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो है। एक मेरे नाम पे है और एक मेरे मदर के नाम पे है। तो मैं डेली हर हर दिन पोर्टफोलियो अपडेट लाता हूँ अपने अपने चैनल में तीनों पोर्टफोलियो का। तो आप लोग को अगर पसंद है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो मेरा टारगेट है म्यूचुअल फंड और स्टॉक मिला के मेरे पोर्टफोलियो से मेरा लॉन्ग टर्म का विजन है, करीबन पंद्रह बीस साल का विजन है, क्योंकि मैं रिटायरमेंट के लिए ये ये फंड इकट्ठा कर रहा हूँ। तो मेरा विजन है कि अराउंड पहले तो फर्स्ट वन करोड़ जल्दी से जल्दी करने के लिए, उसके बाद टारगेट है, एक्चुअल टारगेट है फाइव करोड़ रुपीस। तो देखते हैं कि कब कंप्लीट होता है। तो आप लोगों को अगर इन्वेस्टिंग के लिए मोटिवेशन चाहिए, अगर आप लोग भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मेरा वीडियो ज़रूर देख लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। ये मेरा मदर का पोर्टफोलियो है, तो मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा आ, सबसे ज़्यादा एलोकेशन है quant small cap और H D F C small cap में, क्योंकि मैं एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ, इसीलिए मुझे रिस्क के रिस्क लेने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं पंद्रह बीस साल तक हूँ मार्केट में। तो इसी कारण मैं स्मॉल कैप में ज़्यादा सबसे ज़्यादा एलोकेशन कर रहा हूँ। ठीक है, देख सकते हैं quant small cap और H D F C mid cap का, H D F C small cap का एलोकेशन सबसे ज़्यादा है, one lakh sixty six thousand H D F C का है और two lakh twenty eight thousand अभी तक स्मॉल quant small cap में है। तो टोटल हो गया इसका टेन थाउजेंड वन हंड्रेड नाइनटीन और क्वांट का हुआ है थर्टी फाइव थाउजेंड करीबन। तो कल का देख सकते हैं, कल का सारे मार्केट लॉस में ही था। आज है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, अभी पोर्टफोलियो शेयर कर रहा हूँ मैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी का। तो market mid cap small cap सारे डाउन में ही थे, इनफैक्ट निफ्टी भी डाउन में था। तो तेरह सौ रुपये लॉस हुआ है quant small cap में और H D F C small cap में टू एट्टी टू रुपीज़ का लॉस है। तो स्मॉल कैप के अलावा मैं और भी इन्वेस्ट किया हूँ, क्योंकि थोड़ा सा रिस्क डाइवर्सिफाई करने के लिए मिड कैप भी लेना ज़रूरी है। अगर पूरा स्मॉल कैप रखूँ पोर्टफोलियो में, अगर स्मॉल कैप इंडेक्स डाउन हो तो कुछ भी परफॉर्म नहीं करेगा, इसलिए मैं मिड मिड कैप भी रख रखा हूँ कुछ। तो H D F C mid cap है और Nippon India mid mid cap है। मैं quant mid cap रखना चाहता था यहाँ पर, बट quant mid cap और quant small small cap दोनों ही काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है, they are very volatile in nature. तो इसीलिए मैं क्वांट का मिड मिड कैप नहीं रखा, बल्कि क्वांट का स्मॉल कैप रखा हूँ और निपॉन इंडिया का मिड मिड कैप रखा हूँ। तो निपॉन इंडिया देख सकते हैं, ये ज़्यादा परफॉर्म अच्छा नहीं कर रहे compare to H D F C. H D F C देख रहे हैं कि 138 डाला था इसमें, ऑलरेडी ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट हो चुका है। और यहाँ पर इससे ज़्यादा डाला था one lakh fifty eight compare to बीस हज़ार रुपये ज़्यादा डाला था निपॉन इंडिया में। एक ही सेम टाइम पे इन्वेस्टमेंट है ये ये जो सब देख देख रहे हैं, everything is is in the same horizon, same time horizon. तो यहाँ पर देख सकते हैं सात हज़ार आठ सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया निपॉन इंडिया में। और यहाँ पर देखिए बारह, करीबन बारह हज़ार। तो एच डी एफ सी बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। H D F C proven proven भी है, काफ़ी काफ़ी अच्छा ए एम सी है एच डी एफ सी का, और ये फंड भी काफ़ी अच्छा है, ए यू एम भी बहुत बढ़िया है इसका। तो आप लोग अगर इन्वेस्टमेंट, नया इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना चाहते हैं और आप लोग अगर मिड कैप ढूंढना चाहते हैं, this is one of the best mid mid cap funds H D F C. तो जैसे मैं बता रहा था, हाँ, तो एच डी निपॉन इंडिया का भी का, का, काफ़ी डाउन हुआ है कल मार्केट, माइनस सेवन फोर्टी फोर का मिला है, और H D F C mid cap का माइनस थ्री फोर्टी एट। और लास्ट का बात करो motilal oswal large and mid cap, ये मैं एक एडहॉक फंड करके रखा हूँ, सैटेलाइट फंड है मेरा, आप लोग बोल सकते हैं सैटेलाइट फंड मतलब क्या है। सैटेलाइट फंड मतलब ये ये चार जो है H D F C mid cap, H D F C small cap, Nippon India mid cap और quant small cap, ये चार मेरा कोर पोर्टफोलियो का पार्ट है। कोर कोर मतलब ये चारों मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहता हूँ फॉर लॉन्ग टर्म। और ये वाला जो है मोतीलाल ओसवाल मिड कैप, ये एडहॉक सैटेलाइट फंड है, मतलब दो साल बाद मैं बेच दूंगा किस किसी काम के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 761 का नेगेटिव हुआ है, ठीक है। तो अभी इसको डिलीट कर देता हूँ। ऊपर चलते हैं तो टोटल वैल्यू है 3491 का नेगेटिव मिला है कल का मुझे। तो ऑल टाइम रिटर्न है 72,000 और सेवन लाख एटी फाइव इन्वेस्टेड था, अभी एट लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड है। तो यहाँ तक ही खत्म करते हैं video guys. If you like the channel please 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 do subscribe to me. Thank you.